लोकसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच हुए गठबंधन और सीटों के तालमेल को घुटनाटेक राजनीति का पर्याय बताते हुए केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी ने दावा किया है कि अरविंद केजरीवाल 2012-2013 से ही सोनिया गांधी से जुड़े हुए हैं और हार का ठीकरा एक दूसरे पर फोड़ने के लिए इन दोनों दलों ने गठबंधन किया है। लेकिन आप कांग्रेस के साथ आने के बावजूद भाजपा दिल्ली में लोकसभा की 7 सीटों पर जीत हासिल करेगी।
उनके सामने ये जो बेजोड़ गठबंधन है, इससे क्या लाभ मिलेगा? लेकिन हाँ, ये जरूर दर्शाता है कि घुटना टेक राजनीति किसको कहा जाता है, और ये घुटना टेक राजनीति जिसका सम जीरो सम वाली राजनीति है, वो सबके सामने है। आ, मैं और सोच रही थी कि किताबों की बात छोड़ दीजिए, किताबों के पन्ने पलटते हैं, लेकिन यहाँ तो लोग राजनीति के चक्कर में सिर पे खड़े होकर पांव पर करके खड़े हो जाते हैं और ये दिखाई दे रहा है, मतलब वो शीर्षासन दिख रहा है, और वो शीर्षासन दिख रहा है क्योंकि पांव पे चलने की और खड़े होने की औकात खत्म हो गई है, वो शक्ति खत्म हो चुकी है। और वो जो अशक्त पार्टियां हैं वो किसी तरीके से अपने आप को शक्ति प्रदान करने के लिए इस तरीके की हरकतें कर रही है। मैं आपको इतिहास के पन्नों से कुछ चीज बताना चाहती हूँ, मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ 2013, मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ 2013 का वो सबब जिस समय पर आम आदमी पार्टी ने कहा था कि कांग्रेस पार्टी जो है भ्रष्टाचारी पार्टी है और इस भ्रष्टाचारी पार्टी के साथ इससे बड़ी भ्रष्टाचारी पार्टी कोई और हो नहीं सकती। और केजरीवाल ने ये तक इंटरव्यू में कहा था कि एक दो मंत्रियों को छोड़ दो, सारे के सारे कांग्रेस पार्टी के अंदर भ्रष्टाचारी बैठे हैं, और लिस्ट तक जारी की थी। और मुझे लगता है कि वो लिस्ट आज पढ़ना जरूरी है। उस लिस्ट में शामिल थे कि आम आदमी पार्टी की लिस्ट में सबसे पहले कांग्रेस के उपाध्यक्ष थे उस समय राहुल गांधी, यूनियन मिनिस्टर थे कपिल सिब्बल, सुशील कुमार शिंदे, वीरप्पा मोइली, जी के वासन, सलमान खुर्शीद, कमलनाथ, श्री प्रकाश जायसवाल, फारूक अब्दुल्ला, एनसीपी के चीफ और शरद पवार। फनी जो है वो ये बात है कि आज 10 साल बाद इन दोनों के बीच में कंपटीशन चल रहा है कि कौन ज्यादा भ्रष्टाचारी है। हम तो उस समय भी भ्रष्टाचार के खिलाफ थे और आज भी हम भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं, लेकिन भ्रष्टाचार के आंदोलन को जिसने भाज-, जिसको भाजपा ने शुरू किया और असलियत में झाड़ू को थामने वाला हाथ पहले भी कांग्रेस का था और आज भी कांग्रेस का है।
टॉप स्टोरी ब्यूरो के लिए दिल्ली से हेमंत कुमार की रिपोर्ट।
Preview.